इस विशु में इंसान या जानवर ही सिर्फ मास नहीं खाते हैं बलकि कुछ ऐसे पौधे भी हैं जो जानवरों का मास खाकर अपना पेट भरते हैं जी हां क्यों चौग गये ना दरसर एक ऐसा पौधा है जो भीड और पक्षियों के लिए काफी खतरनाक है इस पौधे का नाम है पुया चिली सिंस ये जानवरों को खाकर अपना पेट भरता है यदि कोई पक्षी या जानवर इस पौधे के पास जाता है तो वे इसके काटों से चुपक जाता है और लड़खडाना शुरू कर देता है और इसके पत्तों में वे इतना उलच जाता है कि उसका इस पौधे के बाहर निकलना बिल्कुल ही असंबव हो जाता है और काफी जद्दुजहत के बार आखिर उस पक्षिया जानवर की वही मौत हो जाती है जिसके बाद उनका मास वही पड़े-पड़े सर जाता है और वो मास एक खात का रुप ले लेता है और इस खात से पुया चिलिनसिंस नाम के पौधे को पोशक तत्व प्राप्थ हो जाता है और उसे ग्रो होने में मदद मिल जाती है और यही कारण है कि पुया चिलिनसिंस पौधे को भीड़ खाने वाले पौधे की नाम से भी जाना चाता है। आपको बदा दें कि पुया चिलिसिस नाम का ये पौधा साउथ अमेरिका के चिली शहर में पाया जाता है जो गुरो होने में कम से कम 10 साल का समय लेता है और इसके उपर जो फूल आती हैं उन्हें आने में लगभग 20 साल का समय लग जाता है ये सदा बाहर 12 मा से हरे रंग का पौधा घना और 6 से 7 फीट उचा होता है तो वहीं इसके पत्ते भी विलिट की तरह काफी उखिले होते हैं साथ ही इस पर हरे और पिले रंग के फूल पाय जाते हैं जो इसकी सुंदरता को चार चांद लगा देते हैं अगर आपको हमारी इस खास खबर के बारे में कुछ सुझा देने हैं तो कृप्या नीचे देखे करें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट को जरूर करें और ऐसे ही रहस्यमय पौधों के बारे में या फिर इसी तरह कि अन्निक खबरों से जुरी चांधारी के लिए देखते र थेल्गाल कि अन्निक खबरों से कुमें।